हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका studyiq में और मैं अभिनव राज आपके लिए Bihar Special एक खास सीरीज लेकर आ गया हूं। यहां पर इस सीरीज में टोटल 38 वीडियोज रहने वाले हैं, जो कि सारे के सारे वीडियोज आपको यहीं यूट्यूब पर मिलने वाले हैं। और इन वीडियोज की खास बात यह रहने वाली है कि हर एक district को जितने कंप्रीहेंसिव मैनर में हम कवर कर सकते हैं उतने डिटेल में हम कवर करने वाले हैं। और इससे लाभान्वित न केवल exam की तैयारी करने वाले परीक्षार्थी होंगे, बल्कि ऐसे भी व्यक्ति जो बिहार को अच्छे से जानना चाहते हैं और बिहार जो है वो कहीं खो गया, बहुत तरीके के जो पॉलिटिकल टर्मोइल्स हुए या जो भी सिनेरियोज रहे हैं इन बीच में, जो कि अपना गौरवशाली इतिहास बिहार कहीं ना कहीं खो दिया पिछले 800, 900, 1000 वर्षों में, जिस रूप में बिहार को जाना जाना चाहिए था उस रूप में नहीं जाना जा रहा है। तो यहां पर उस अस्मिता को जगाने की भी एक सकारात्मक प्रयास रहेगी। यहां पर हम चीजों को बढ़ा चढ़ा के आपके सामने नहीं प्रस्तुत करने वाले हैं, बल्कि उन चीजों पर आपके ध्यान को केंद्रित करेंगे, उस तरफ आकर्षित करेंगे जिससे आप ये समझ सकें कि इन चीजों पर कितनी बारीकियों से हमें ध्यान जाना चाहिए। और फाइनली जो exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं और खासकर बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन की तैयारी करने वाले जो भी एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए तो ये कमाल की सीरीज रहेगी, मेरा ये मानना है, क्योंकि आप इतने अच्छे से बिहार को जान जाएंगे, हर एक पहलू बिहार का, हिस्टोरिकल, जियोग्राफिकल, पॉलिटिकल, सब कुछ यहाँ कवर होगा। तो district वाइज तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ के जब आप एक साथ देखेंगे तो आपको लगेगा कि मेरे पास बल्क में इतना इंफॉर्मेशन आ गया। ठीक है, यहां पर जो मेरी एक अलग सी प्रयास रहती है कि मैप्स वगैरह का सहारा लिया जाए, वो हम यहां पर लेते रहेंगे। आगे बढ़ते हैं तो हम शुरू कर रहे हैं west champaran से। वैसे आप कह सकते हैं कि सर west champaran से स्टार्ट करने का लॉजिक क्या है, तो ऐसा कुछ लॉजिक नहीं है। यहां पर जो बिहार है हमारा 9 अलग-अलग डिवीजन्स में बटा हुआ है। सारण, तिरहुत, दरभंगा, कोसी, पूर्णिया, ये नॉर्थ बिहार के 5 डिवीजन्स हो गए और साउथ बिहार में पटना, मगध, मुंगेर और भागलपुर। तो यहां पर हम स्टार्ट कर रहे हैं तिरहुत डिवीजन से। वैसे भी अब आप ये भी समझ गए कि जब हम west champaran की बात कर रहे हैं तो वो यहां पे तिरहुत डिवीजन में लोकेटेड है। तो यहां पर देख लीजिए इस मैप को, ये वाला मैप था जो आप देखें, ये डिविजनल मैप ऑफ बिहार है और यहां पर हो गया ये district मैप ऑफ बिहार। ये आप समझ पा रहे हैं कि ये नॉर्थ की तरफ है, तो ये west champaran यहां पर आपको नॉर्दर्न और वेस्टर्न मोस्ट district के रूप में नजर आ रहा है। वेस्ट और ईस्ट यहां पर नजर आ रहा है लिखा हुआ है, यानी कि ये पश्चिमी और पूर्वी champaran हुए।
और जब मैं इस वीडियो को बनाने का सोच रहा था तो मेरे दिमाग में आइडियाज इस तरीके से आ रहे थे कि अगर मैं स्टार्ट करूं तो कहां से करूं, west champaran के किस पहलू से स्टार्ट करूं, सुमिरन कहां से करूं, गौतम बुद्ध से स्टार्ट करूं या सम्राट अशोक से स्टार्ट करूं, या ज्योग्राफी में तराई या महात्मा गांधी से स्टार्ट करूं, या आज के जो फेमस पर्सनालिटीज हैं वहां से स्टार्ट किया जाए, या फिर यहां पर जो इकोसिस्टम है, इकोलॉजी है, या यहां पर जो tiger reserve, wild life sanctuaries हैं, नेशनल पार्क, वहां से स्टार्ट किया जाए, रिवर से स्टार्ट किया जाए। आप समझ सकते हैं कि इतना रिच है west champaran कि मैं कंफ्यूज हो गया कि स्टार्ट कहां से करूं। फाइनली जियोग्राफी को फोकस करते हुए इस रीजन को कॉर्नर करेंगे और यहां पर हम चीजों को आगे लेके बढ़ेंगे। तो बाउंड्री देख लेते हैं। बाउंड्री यानी कि चौहद्दी। आप समझ ही पा रहे हैं कि ये west champaran है, आपको यहाँ पर नेपाल नजर आ रहा है, यानी ये उत्तरी भाग में कहेंगे कि नेपाल है। अगर इंडिया में इसके पूरब में देखें तो पूर्वी champaran है, पश्चिम के हिस्से में अगर देख लें तो हमें उत्तर प्रदेश नजर आ रहा है, और दक्षिण में कहेंगे कि ये गोपालगंज का जिला है। ओके, तो एक बार ऐसे देख लीजिए कि नॉर्थ में हिली रीजन ऑफ नेपाल है, कोई शक नहीं है इसमें। साउथ में गोपालगंज है और कुछ पूर्वी champaran district के हिस्से हैं। ठीक है, देखिए ये west champaran है तो ये साउथ इसका ये हुआ, तो यहां पर ये दोनों जिले कहे जाएंगे। अगर ईस्ट की बात करें तो वापिस से कह सकते हैं कि थोड़ा नेपाल का हिस्सा, थोड़ा पूर्वी champaran का हिस्सा, और पश्चिम में क्या कहेंगे तो यहां पर उत्तर प्रदेश कहेंगे। अब उत्तर प्रदेश में भी अगर प्रिसाइजली पूछ लिया जाए तो यहाँ का जो देवरिया district हो गया या फिर जो पदरौना का क्षेत्र है वो सब आते हैं। टोटल एरिया जो है वो है 5228 स्क्वायर किलोमीटर, जो कि आपको याद रखने की कोई जरूरत नहीं है, लेकिन ये बताने का मकसद है कि ये बिहार का सबसे बड़ा district है एरिया वाइज। वैसे भी इस मैप को देखिए, पॉज करके देखिए, आपको समझ आ रहा है कि जी हाँ, वाकई ये एरिया वाइज सबसे बड़ा है। तो एक बार को मैं ये पश्चिम champaran का ये भी मैप दिखा देता हूं, जिससे आपको एक इंस्टेंस देखने पर पता चलता है कि यहाँ पे ग्रेट गंडक रिवर नजर आ रही है, यहाँ पर कुछ बाघा लिखा हुआ है, यहाँ पर और भी बहुत सारे जगह हैं, यहाँ हेडक्वार्टर बेतिया नजर आ रहा है। चीजों को हम देखेंगे, यहाँ पर और भी अलग-अलग तरीके के मैप्स हैं, मैं जरूरत के हिसाब से ऐसे जूम करके दिखाऊंगा, आपको भी लगेगा कि हाँ बहुत कुछ जानना है, बोर नहीं होना है बिल्कुल। और जहां कहीं कंफ्यूजन लगे मेरी बातों में, वीडियो पॉज करके कमेंट सेक्शन में अपनी बात को लिख के वीडियो प्ले करके देखना है, मैं अगले वीडियो में इसका जवाब दे दूंगा। तो यहां पर जो एग्रीकल्चर यानी कि खेती हो गई, गृहस्थी, किसानी जो है, ये मेन सोर्स ऑफ इनकम है जो भी व्यक्ति west champaran में रह रहे हैं, यानी एग्रो बेस्ड यहां पर इकोनॉमी का विकास हुआ या उसी तरीके से ये रहा है, जिस तरीके से आप इस बात को कह लीजिए।
कुछ एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री जो हैं वो फ्लोरिश हुए हैं और बहुत अच्छे से कायदे से चले भी हैं। और चीनी मिलों के लिए जो बिहार का क्षेत्र है वो जाना गया है। आज़ादी के पहले के भारत में बिहार का बहुत ही दबदबा था, लेकिन विथ टाइम हम कह रहे हैं कि यहाँ टेक्नोलॉजी ऑब्सोलेट हो गई और पूरी शुगर इंडस्ट्री भी है वो साउथ इंडिया की तरफ कहीं ना कहीं शिफ्ट हो रही है कई वजहों से। लेकिन फिर भी यहाँ पर शुगर मिल्स जो हैं वो एस्टेब्लिश हुए थे। जो ये क्षेत्र है यहाँ पे मझौलिया या फिर बाघा का क्षेत्र, रामनगर का क्षेत्र, नरकटियागंज, चनपटिया और लौरिया। ये जो लौरिया नाम आया तो आपके दिमाग में लौरिया रेराज, लौरिया नंदगढ़, ये सारे टर्म आ गए होंगे, ठीक। तो देखिए जो दो यूनिट्स हैं ये अभी के लिए तो बंद हो गए हैं, यानी कि चनपटिया और लौरिया, लेकिन बाकी कहीं ना कहीं फंक्शनल हैं। तो ये एग्रीकल्चर की बात हो गई और एग्रो बेस्ड इंडस्ट्रीज की बात हो गई, जिस पर अभी के जो तत्कालीन गवर्नमेंट है उनका एक बहुत ही सकारात्मक एस्पेक्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा हम एग्रो एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ावा दें। तो इंडस्ट्रियलाइजेशन के नाम पर शुगर मिल आपको समझ आ गया और यहाँ पर कुछ राइस मिले हैं। राइस मिल जो है ये भी सक्सेसफुली रन करते हैं, यानी कि ये धान का भी क्षेत्र है और इनकी मार्केटिंग जो है अलग-अलग जगहों पर होती है। साथ ही यहाँ पर कई तरीके के कुटीर उद्योग हैं, यानी कि कॉटेज इंडस्ट्रीज हैं, जो कि लोकल अवेलेबल नेचुरल और एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स पर बेस्ड हैं। जैसे कि यहाँ पे गुड़ बनाया जाता है जिसको अंग्रेजी में जागरी बोला जाता है। इसी तरीके से बास्केट, खांची वगैरह लोकली बोला जाता है और भी नामों से जानते हैं, ओड़ी वगैरह कहते हैं। रस्सी, रोप बनाए जाते हैं, चटाई बुनने का काम किया जाता है और ये सब इस क्षेत्र में काफ़ी पॉपुलर हैं। तो अगर आप इतना आइडिया ले लिए तो आपको वहाँ के इकोनॉमी का, लाइफ स्टाइल का पता चल गया कि ग्रामीण परिवेश है, लोगों का जो है प्राइमरी लेवल पर इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा है, तो लैंड यूज पैटर्न भी कुछ इसी तरीके से रहा है। और यहाँ पर जो खेती की जाती है तो तीन तरीके से यहाँ पर क्रॉप्स को बांट के देख सकते हैं। जनरली जैसे हम लोग अंग्रेजी में पढ़ते हैं तो खरीफ राबी क्रॉप कह देते हैं, लेकिन यहाँ पर और यहाँ बेहतर क्लासिफिकेशन है। वदई यानी जो ऑटम में, अगहनी यानी खरीफ का जो फसल हो गया, और राबी तो राबी है स्प्रिंग वाले टाइम में, यानी गेहूं राबी है। अगहनी जैसे है, अगहन जैसे अब हिंदी जो महीने जो भी लोग जानते हैं उनके लिए समझना आसान है कि चैत्र, बैसाख, ज्येष्ठ, आषाढ़, श्रावण, भाद्रपद, अश्विन, कार्तिक, इस तरीके से जो हिंदी के महीने हैं। तो वहां पे जो भादों का महीना है, कहते हैं जम के बारिश होती है सावन के बाद, श्रावणी महीने के बाद, तो ये भदई हो गए, यानी कि वो ऑटम क्रॉप हो गए। अब जो भदई क्रॉप्स हैं इसमें मक्का और शुगर केन है। जान लीजिए, वैसे भी बिहार से रिलेटेड एग्जाम्स में आपसे पूछा जा सकता है। जो मेन क्रॉप्स हैं अगहनी, उसमें धान यानी कि पैडी और आलू पोटैटो, और राबी जो है गेहूं और गेहूं के साथ बार्ली हो गया, अरहर, ये सब होते हैं। और ये यहाँ पर देखते हैं कि जो मेन क्रॉप्स है, लो लाइंग एरिया जो नॉर्दर्न रीजन है तो वो पैडी है, क्योंकि पैडी जो है ना, आप समझते हैं तराई का क्षेत्र है, वहां पे दलदल है और वहां तराई के क्षेत्र में, दब दलदल वाले क्षेत्र में मीथेन जहां से उत्सर्ज होता हो, निकलता हो, उस जगह पर भी धान की अच्छी पैदावार हो जाती है। तो नेचुरल डिवीजन्स में अब बांट लेते हैं। वो तो हमने एग्रो एग्रो बेस्ड इकोनॉमी को देखा, क्लासिफिकेशन लैंड यूज पैटर्न को देखा। तो जो नेचुरल डिवीजन है तो आप वैसे समझिए, जैसे एक मैं एक बड़े स्तर पर अगर बता दूं तो ऐसे हम कह सकते हैं कि ये तीन रेंज है हिमालय के, हिमाद्री या ग्रेट हिमालय, इसको हिमाचल कहते हैं और इसको शिवालिक कहते हैं, आउटर हिमालय या बाह्य हिमालय, ये मिडिल हिमालय है। इसके बाद आप जानते हैं कि भब्बर का ऐसे क्षेत्र आता है जो कि काफी रॉकी होता है और इसके बाद दलदल वाली भूमि होती है जिसको तराई का क्षेत्र कहते हैं। और इसके बाद यहाँ पर जो देखेंगे कि ओल्ड एलुवियम है जिसको भांगर कहते हैं और जो न्यू एलुवियम है उसको खादर कहते हैं। कुछ इसी तरीके का नेचुरल डिवीजन आपको देखने को यहाँ भी मिलता है। तो यहाँ पर हिली ट्रैक्स हैं सोमेश्वर के और दून के, और यहाँ जो सोमेश्वर की चोटी है वो बिहार की हाईएस्ट पीक है। क्या आप उसकी हाइट मीटर में मुझे बता सकते हैं? तो ये नॉर्थ में है और यहाँ पर आप देखेंगे कि जो मिट्टी है यहाँ पे, तो वो यहाँ पर रॉक फॉर्मेशन से बना हुआ है, यानी वो बहुत ज़्यादा उसमें आपको मिट्टी वाला गुण नहीं नजर आएगा। कई बार लगेगा कि ये पत्थर कंकड़ इसमें ज़्यादा हैं, आप देख सकेंगे तो आपको ये समझ आएगा। जहां पर वाटर कैन बी इम्पाउंडेड और rich growth of crop is possible, तो जहां पर इस तरीके से पानी वगैरह है उसको स्टोर करके अच्छे से खेती प्रैक्टिस की जाती है तो बढ़िया पैदावार आता है। और यहाँ पर रॉकी सॉइल है जो उत्तरी क्षेत्र है वहां पर। जो हिली एरिया के बाद यहाँ तराई का क्षेत्र है, मैंने अपने क्लासिफिकेशन में बताया भी कि ऐसे भब्बर का क्षेत्र है और उसके बाद तराई आता है, है ना, जो कि यहाँ पर एक खास कम्युनिटी रहती है, ट्राइबल कम्युनिटी है जिसको थारू ट्राइबल कम्युनिटी कहते हैं, तो वो इस क्षेत्र में वास करते हैं। जैसा बीपीएससी सवाल पूछता है कि इस क्षेत्र में बिहार में थारू ट्राइब कहाँ पाए जाते हैं, आप इजीली बता सकते हैं। तो जो तराई है इसके बाद क्या है, मैदानी भाग आता है, फर्टाइल प्लेन्स आते हैं और वो बाकी के डिस्ट्रिक्ट्स में है। जो तराई वाला क्षेत्र है वो पूरा वहां पर वन्य जीव अभयारण्य वगैरह है, वाल्मीकि नेशनल पार्क, है ना। और ये जो प्लेन है ये देखेंगे कि वेल डिफाइंड ट्रैक्स है यहाँ पे, छोटी कह लें कि गंडक और यहाँ पर मेन जो है बृहद गंडक, ग्रेट गंडक, इस तरीके से कहते हैं, लोकली गंडकी रिवर भी कहते हैं। यहाँ पर आपको ये भी समझ आना चाहिए कि मैं अगर ये कह रहा हूं कि ये champaran का क्षेत्र है तो ये सोमेश्वर वाला रीजन हो गया west champaran में। उसके बाद हमने देखा था कि यहाँ पर रॉकी स्ट्रक्चर था, फिर तराई का क्षेत्र था, इसके बाद फर्टाइल रीजन है। तो फर्टाइल रीजन में भी जो शुरू वाला रीजन है वो कौन सा क्षेत्र है, ओल्ड एलुवियम का क्षेत्र है। वो वहां पर देखते हैं कि भांगर सॉइल है और यहाँ पर लो लैंड्स भी हैं, यानी लो लाइंग एरिया है। वहाँ बहुत सारे जो है ना आपको नंबर ऑफ स्ट्रीम्स, छोटी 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 नदियां नजर आती हैं जो कि दक्षिण की ओर फ्लो करती हैं। ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर मैं अगर मैप को जूम करके दिखाऊं तो आप देखेंगे कि यहाँ पर कितने सारे स्ट्रीम्स हैं, छोटे छोटे अलग अलग नाम से नदी हैं। यहाँ पे सारे नदियों के नाम जानने भी जरूरी नहीं है, लेकिन इसको आप देखिए तो आप समझ सकते हैं कि अच्छा एक मेजर तो यहाँ मुझे गंडक रिवर नदी, गंडक नदी नजर आ रही है, बाकी बहुत सारे छोटे छोटे स्ट्रीम्स हैं, तो सबके बारे में अभी के लिए हम नहीं देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। ये समझ गए। अब यहां पर जो मार्सी डिप्रेशन है, यहां पर वहां पर कई सारे छोटे-छोटे लेक्स हैं, वाटर बॉडीज हैं, जिनको कि चौर के रूप में जानते हैं, चौर कहते हैं। यह भी कहा जा सकता है कि champaran के क्षेत्र में जो झील है, वेटलैंड है, उनको किन नामों से जानते हैं, तो कहेंगे चौर कहते हैं। देखेंगे हम इसे डिटेल में समझ लेंगे, आगे आपको तस्वीरों से भी रूबरू कराया जाएगा। तो नेचुरल डिवीजन्स हो गए, गंडक और नारायणी जो हैं, और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक और नदी है जिसको कहते हैं सिकरहाना, इसी को लिटिल गंडक भी कहते हैं। तो गंडक या नारायणी एक नदी हुई और एक छोटी गंडक हो गई, ये दो इंपॉर्टेंट रिवर्स हो गई इस district से, ये याद रखेंगे। अब नदियों की बात हो रही है तो खेती की भी बात होनी लाजमी है। और यहाँ पर तीन अलग-अलग नहरों के नेटवर्क हैं, तिरहुत, त्रिवेणी और दन। ये तीन जो है प्रोमिनेंट कैनाल्स हैं जो कि इस क्षेत्र में ऑपरेट हो रहे हैं और इनको वाटर सप्लाई जो है गंडक नदी से मिलता है वाल्मीकि नगर के क्षेत्र में, वो काफी करीब हो गया नेपाल के बॉर्डर से। ये लार्जेस्ट district है, हमने समझा, और ये डिवीजन जो है तिरहुत डिवीजन में आता है, जो क्षेत्र है इसका हेडक्वार्टर बेतिया है, हमने अभी देखा था। और नेपाल के साथ इस district का फ्लूवियल बॉर्डर है। फ्लूवियल बॉर्डर का मतलब होता है कि यहाँ पर नदी जो है ना वो बॉर्डर बनाती है। इसमें देखिए यहाँ पर आपको समझ आ रहा है कि रिवर बह रही है, तो यहाँ पर नेपाल के साथ फ्लूवियल बॉर्डर है। या बहुत सारे, ये तो एक नदी हो गई जिसको हम गंडक को दिखा दिए आपको, लेकिन यहाँ बहुत सारे जगहों पर, इस जगह पर ऐसे फ्लूवियल बॉर्डर कई जगहों पर आपको नजर आते हैं। तो ये भी एक पहलू है, आपसे पूछा जा सकता है। तो west champaran जो है पहले एक ही district हुआ करता था जिसको champaran district कहते थे। पुराना वो गांधी जी के ज़माने में champaran था या उससे भी पहले। वो district दो हिस्सों में टूट जाता है, पूर्वी champaran और पश्चिमी champaran. अभी हमारा फोकस पश्चिमी champaran पर है, west champaran पर, जो कि 1972 में बना है, रीऑर्गेनाइजेशन जब डिस्ट्रिक्ट्स हुए थे बिहार में। तो ये पहले तो ये सारण district के सब डिवीजन के अंतर्गत आता था, लेकिन बाद में ये सब कुछ तिरहुत में चला जाता है और बेतिया इसका मुख्यालय हो गया। अब जो ये बेतिया जो जगह है, बेतिया का नाम कहा जाता है कि बेत से बना है। जैसे जब हम इंडस्ट्रीज इन बिहार देख रहे थे तो वहां पर हमने बैम्बू एंड केन को पढ़ा था। केन को कहते हैं हिंदी में बेत।
पहले बच्चों की उसे बहुत अच्छी सुताई होती थी स्कूलों में, और बेंत से बहुत तरीके के फर्नीचर और भी बहुत सारे सामान बनते हैं। तो इन्हीं केन्स की यहाँ उपलब्धता, बाहुल्यता की वजह से इस जगह का नाम बेतिया पड़ा है, ऐसा पॉपुलरली कहते हैं। जो नाम champaran है इस क्षेत्र का, तो यहाँ पर एक खास तरीके का चंपा नामक वृक्ष हुआ करता था और चंपा का अरण्य, अरण्य का मतलब होता है वन। आपने जब हिंदी में पर्यायवाची शब्द पढ़ा होगा तो आपने देखा होगा कि वन को ही अरण्यक नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पे चंपा वृक्ष की बाहुल्यता की वजह से इस क्षेत्र को champaran के रूप में जाना गया। ठीक है, तो बेतिया का नाम का लॉजिक, champaran के नाम का लॉजिक समझ गए। और अगर district गैजेट के हिसाब से कहें तो यहाँ पर जो है आर्यन डिसेंडेंट जो है उनसे पहले यहाँ पर कुछ पॉपुलेशन रहती थी और विदेह रूल जो है वो विदेह साम्राज्य कहलाता था। जब विदेह साम्राज्य का कहले कि डाउनफॉल हो जाता है तो यहाँ पर वज्जी जो गणराज्य है, आप जब गौतम बुद्ध महावीर जो हैं वर्धमान महावीर, उनके समय को जो पढ़ते हैं तो वहाँ पर आपको जो दुनिया की सबसे पहली रिपब्लिक नजर आती है तो वजियन, वो ओलिगार्कियल हो गया, यानी कि हैंडफुल लोग जो हैं रूल कर रहे हैं और वो लोगों के बीच से चुन के आए थे। रिपब्लिकन मोड था, गणतंत्र मोड था और जिसकी राजधानी वैशाली है। तो वैशाली में जो सबसे इंपॉर्टेंट आठ क्लानों में थे उसमें लिच्छवी सबसे इंपॉर्टेंट क्लान है। क्या आप आठों क्लानों के नाम मुझे, क्लान्स के नाम मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं जिनका कनेक्शन वज्जी नामक गणराज्य से था? तो ये समझ गए। बाद में क्या देखते हैं कि मगध का एक राजा होता है अजातशत्रु, यानी कि बिंबिसार का पुत्र, और वो चढ़ाई कर देता है इस क्षेत्र पर, यानी वज्जी गणराज्य पर, और उसको अपने में समाहित कर लेता है। तो उसकी सोवरनिटी जो है वो पश्चिमी champaran तक कंटिन्यू होती है। मौर्यन रूल्स में भी ये देखने को मिलता है, मौर्य के बाद शुंग के टाइम में और कण्व के टाइम में। कहने का मतलब है कि ये मगध का अभिन्न हिस्सा बन के रहा। जो ये district है ये फिर देखते हैं कि कुषाणों के समय में और गुप्ता के समय में इस तरीके से जाना गया कि ये champaran का क्षेत्र है, लोकली ये इस नाम से जाना गया। तो तिरहुत champaran का क्षेत्र जो है ये एनेक्स किया गया पॉसिबली हर्षवर्धन के समय में, और ह्वेनसांग जो है जब इंडिया को विजिट किया है, यानी 700 एडी के इर्द गिर्द की बात हो रही है। टाइम फ्रेम को हम आगे से बढ़ाते हैं और 750 से लेके 1155 एडी के बीच में जो बंगाल में पाल शासक रहे, जिनकी राजधानी कई बार मुंगेर रही, ठीक है, तो उनका जो पोसेशन रहा और champaran जो है उनके टेरिटरी का हिस्सा हुआ करता था। जो 10वीं सेंचुरी है, यहाँ पे गंगे देव जो हैं, जो ये कलचेरी डायनेस्टी है, वो यहाँ champaran को कंकेर किए थे। और इसके बाद विक्रमादित्य जो हैं चालुक्य डायनेस्टी के, उनका भी यहाँ पर कहीं ना कहीं कंट्रोल रहा। अब यहाँ पर मुस्लिम शासक आते हैं 1213 से लेकर 1227 तक। इस तरीके से पहला मुस्लिम इन्फ्लुएंस जो है इस क्षेत्र में देखने को मिलता है। लेकिन इन चीज़ों को हम तेजी में स्किप कर देते हैं क्योंकि इतना आपके लिए डिटेल में जानना जरूरी नहीं है। जिन चीज़ों पर आपका फोकस होना चाहिए वहां आते हैं। ओके, तो यहाँ पर जरा हम district के स्ट्रक्चर को समझ लें तो यहाँ पर सबसे जो एडमिनिस्ट्रेशन का टॉप पॉइंट हो गया वो हुआ कलेक्टरिएट। कलेक्टरिएट के बाद यहाँ पर तीन सब डिविजन्स हैं, यानी कि अनुमंडल। अनुमंडल के बाद यहाँ पर प्रखंड और अंचल जो हो गए टोटल 18 हैं और फिर गांव है। यही यहाँ पर स्ट्रक्चर है। पश्चिम champaran की अगर हम बात करें तो यहाँ पर दो पुलिस डिस्ट्रिक्ट्स हैं। बिहार में टोटल 38 जिले हैं लेकिन 40 पुलिस डिस्ट्रिक्ट्स हैं। एक तो उसमें नौगछिया भागलपुर का और दूसरा पश्चिमी champaran का जो बाघा का क्षेत्र है। तो यहाँ पर एक से अधिक पुलिस डिस्ट्रिक्ट्स हो गए, यानी कि एक तो बेतिया हो गया पुलिस district और एक हो गया बाघा। ये इंपॉर्टेंट है, बहुत रिमार्केबल है, ये आप याद रखेंगे। सब डिविजन्स हो गए तीन, कौन कौन से? बेतिया, नरकटियागंज और बाघा। ये नाम जानने बहुत जरूरी नहीं है, उस क्षेत्र के हैं तो आपको अच्छा लगेगा, लेकिन हाँ ऐसे तीन याद रखें तो अच्छा है। बाकी अब ये ब्लॉक्स की संख्या जो है ये सब आप छोड़ सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे टूरिस्ट प्लेस हैं और हिस्टोरिकल इंटरेस्ट के भी बहुत सारे जगह हैं जो कि आपको जरूर ही जानने चाहिए, जैसे वाल्मीकि नगर अभ्यारण्य, वाल्मीकि जी का आश्रम। यहाँ मैंने इसलिए यहाँ अंडरलाइन कर दिया है क्योंकि ये वैसे तो थोड़ा नेपाल के रीजन में आता है, बट हाँ champaran से उसका एक गजब का नाता है, तो हम champaran में इसको टूरिज्म के तौर पर देख सकते हैं। त्रिवेणी नदी का जो घाट हो गया, बैंक हो गया, सोमेश्वर की जो फोर्ट है, इसी तरीके से जो भितिहरवा आश्रम है, जो यहाँ पे नंदगढ़ है और जो चांकीगढ़ है, अशोक का जो पिलर है लौरिया में, और यहाँ पे सरैया मान, ये सब बहुत इंपॉर्टेंट है और हम इनको वन बाय वन देखते हैं। तो जो वाल्मीकि नेशनल पार्क है ये west champaran district में आता है और ये बिहार का इकलौता नेशनल पार्क है। कितनी बड़ी बात है, ये इंपॉर्टेंट है। और champaran district का ये करीब 17.4% एरिया जो है वो होल्ड करता है। टाइगर रिजर्व भी है और वाल्मीकि नेशनल पार्क का ये जो क्षेत्र है ये पहले भैंसना लोटन नाम से जाना जाता था। तो भैंसना लोटन अगर कभी आ जाए तो आपको समझना है कि ठीक है, फॉर्मर नेम है ये वाल्मीकि नेशनल पार्क का और जो वाल्मीकि टाइगर रिजर्व है। और ये बात हो रही है जो बेतिया राज और रामनगर राज यानी जो स्टेट हुआ करते थे उन समय में। बाद में 1978 में ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी डिक्लेयर होता है, नेशनल पार्क बन जाता है सन 1990 में।
अब वाल्मीकि नेशनल पार्क के बारे में थोड़े अच्छे से जान लेते हैं जियोग्राफिकल पर्सपेक्टिव से। तो ये फुट हिल्स जो हैं हिमालय के, मतलब शिवालिक के फुट हिल्स में ये लोकेटेड है और ये मोजाइक है। यहाँ पर बहुत तरीके के पहलू नजर आते हैं। एक स्ट्रेच देखिए, जमीन नजर आ रहा है, पानी नजर आ रहा है, पहाड़ नजर आ रहा है, यहाँ पर अलग अलग तरीके के वेजिटेशंस हैं, यहाँ पर हर्ब श्रब सब आपको नजर आ रहे हैं। तो ये सैंडविच है, मतलब सैंडविच सही वर्ड नहीं है, मोजाइक सही वर्ड है, यानी ऐसे इसमें प्लम पडिंग जैसा होता है ना ऐसे। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि क्लिफ भी नजर आएगा, रीज है, गॉर्ज है, हिल्स हैं, नदियां हैं, स्ट्रीम्स हैं, वैली है, घाटी है, डेंस फॉरेस्ट है, ओपन वुडलैंड है, ग्रासलैंड है, स्वैम्प है और रिवराइन फ्रिंज है। मतलब क्या नहीं है, सोचने वाली बात है। ये बहुत इंटरेस्टिंग यहाँ का जियोग्राफिकल फीचर है। तो गैंगेटिक प्लेन का जो बायोजियोग्राफिक जोन है वहां पर लोकेटेड है और यहाँ भब्बर और तराई का क्षेत्र भी देखने को मिलता है, जो कि हम पहले ही चर्चा कर चुके हैं। बोल्डर, पेबल ये सब नजर आते हैं। और यहाँ पर वाल्मीकि नेशनल पार्क के अंतर्गत जब हम देखते हैं तो वाल्मीकि नेशनल बराज है। आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर पानी को रोका जाता है, तो किस नदी के पानी को रोका जाता है, ये मेरा सवाल है आपसे कमेंट सेक्शन में। अब देख लेते हैं त्रिवेणी घाट को, बैंक ऑफ त्रिवेणी। तो त्रिवेणी नाम कई जगहों पर यूज होगा जहां पर एक से अधिक नदियां जो हैं वो अपना संगम बनाती हैं, यानी यहां पर तीन नदियों का जो मेल हो रहा है, कन्फ्लुएंस हो रहा है, तो ये त्रिवेणी कहलाता है। ये कन्फ्लुएंस है कौन से तीन पवित्र नदियों का, तो एक उसमें हो गया पंचनद, दूसरा है सोनाहा और तीसरा है गंडक, जो कि west champaran के नॉर्दर्न रीजन में लोकेटेड है। और यहाँ पर जब भी कोई पवित्र ओकेजन है, जैसे कि मकर संक्रांति की बात हो, तो यहाँ बहुत बड़ा सा यहाँ मेला का आयोजन होता है, ऑर्गेनाइज होता है और यहाँ पर लोग डुबकी लगाते हैं पवित्र जल में। और ये बहुत ही ब्यूटीफुली पोजीशनड है नेचर के द्वारा इंडो नेपाल बॉर्डर पर। और यहाँ पर एक यूनिक ही कन्फ्लुएंस का मजा आता है देखने में। एक बॉर्डर देखते हैं तो यहाँ पर जियोलॉजिकल, जियोपॉलिटिकल सिनेरियो सब कुछ नजर आएगा। दूर देखेंगे तो कहेंगे उस साइड नेपाल नजर आ रहा है, इधर इंडिया है, और ये इतना खूबसूरत है, आप इस तस्वीर को देख के थोड़ा इमेजिन तो कर ही सकते हैं। आगे ये जो देख रहे हैं ये पिक्चर जो है वो जो यहाँ पर सोमेश्वर फोर्ट का रीजन है उस क्षेत्र का है, लेकिन वो जो है रुइंस हो चुके हैं और वहाँ के बहुत क्लियर कट पिक्चर्स वगैरह अवेलेबल नहीं है। बाकी यहाँ पर जो आपको देखना है भितिहरवा आश्रम जो है ये इंपॉर्टेंट है, महात्मा गांधी के संग्राम से इसका रिलेशन है, हिस्टोरिक है ये आश्रम, जहाँ पर महात्मा गांधी जो है 1917 में शुरुआत करते हैं अपने सत्याग्रह को। तो ये champaran मूवमेंट की जो शुरुआत होती है वही वो आश्रम है। कितना खास है, राजकुमार शुक्ला जी को आप नहीं यहाँ इग्नोर कर सकते हैं, इन बातों पर भी आपका ध्यान जाना चाहिए।
नंदनगढ़ और चाकीगढ़, तो ये जो तस्वीर है ये नंदनगढ़ की है और नंदनगढ़ जो है और ये लौरिया ब्लॉक में है और चाकीगढ़ जो है ये नरकटिया ब्लॉक में है। ये एक्चुअली क्या है ना कि बड़े बड़े माउंट्स हैं, माउंट्स जो कि नंद डायनेस्टी का जो गढ़ है, पहले यहाँ पर उनका पैलेस था, खत्म हो गया तो नंद डायनेस्टी से इसका लोग मतलब इत्तेफाक है तो नंदगढ़ हो गया और चाकी। तो ये यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये स्तूपा वगैरह है, एसेज वगैरह यहाँ पर रखे गए हैं, बुद्धा के रेलिक्स वगैरह। ओके, अब ये अशोका पिलर बहुत इंपॉर्टेंट है, अशोक पिलर एट लौरिया। कई बार आप पढ़े होंगे बिहार के पृष्ठभूमि में भी, बिहार के कंटेक्स्ट में भी और इंडिया के भी कंटेक्स्ट में। तो एक किलोमीटर दूर अगर कहें कि जो ईस्ट में पड़ेगा जगह नंदगढ़ लौरिया ब्लॉक से, तो वहां पे लायन पिलर है अशोका का, ये आप देख सकते हैं। और ये करीब 2300 साल पुराना है। अशोका की अपनी ये क्षेत्र में एक कह लें कि यहाँ पर पकड़ है, ग्रिप रहा है, इस बात का ये सूचक है। और ये अभी एकदम एक्सेलेंट कंडीशन में है, मोनोलिथ से बना हुआ है। ये जो पिलर है 35 फीट इसका टोटल हाइट है और बेस डायमीटर कहें तो 35 इंच है और ऊपर में करीब 22 इंच है, यानी कि ऐसे पतला हो गया, इसमें इस तरीके से थोड़ा सा है, टेपरिंग है। तो ये मैसिव है और यहाँ पर हम देख सकते हैं कि ये हमें कितना कुछ याद दिलाता है, ये समझने वाली बात है। तो अशोका स्तूपा के बारे में आप देख सकते हैं, समझ सकते हैं। और एक जो यहाँ पर कैपिटल है तो वो बुल का था, यानी कि सांड का, और वो रखा हुआ है नेशनल म्यूजियम न्यू दिल्ली में, और जो दूसरा लायन का है वो रखा हुआ कलकत्ता में है, जो कि यहाँ champaran के क्षेत्र में अशोका के पिलर के हिस्से हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है। और जो हमने सरैया मान की बात की तो इस तरीके का ये वाटर बॉडी है। सरैया मान जो है वो एक तरीके का झील है जो कि नेचुरल टूरिज्म का एक इंपॉर्टेंट स्पॉट है और इसको गवर्नमेंट काफ़ी प्रमोट भी की और 6 किलोमीटर करीब दूर है बेतिया से अगर बात करें। सरैया मान जो है यहाँ पर कई तरीके के माइग्रेटरी बर्ड्स विजिट करते हैं, तो ये भी यूनिक बात है। अब कुछ फेमस पर्सनालिटीज को देख लेते हैं। हालांकि वीडियो लंबा हो रहा है तो सबके बारे में बहुत डिस्कशन नहीं होना है, और ये इतने फेमस हैं कि इनको अलग से डिस्कस करने की भी जरूरत नहीं है, स्टिल एक बार नाम जानना जरूरी है। तो west champaran के जो फेमस पर्सनालिटी हैं इसमें गोपाल सिंह नेपाली, ये जो कवि हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से एक्टर मनोज बाजपेयी, संजय जायसवाल जी हुए, प्रकाश झा फिल्म डायरेक्टर हुए, मनीष झा हुए, केदार पांडे और महर्षि वाल्मीकि। महर्षि वाल्मीकि जो हैं ये तो बहुत पुराने समय की बात है, वो इसी क्षेत्र में अपनी कुटिया बना के रहते थे, तो इसी वजह से वो वाल्मीकि अभ्यारण्य का क्षेत्र भी कहा जाता है।
अब जरा हम यहाँ की कल्चरल डाइवर्सिटी को देख लें तो जो वाल्मीकि लैंडस्केप है यहाँ पर हम कई तरीके के सोशियो कल्चरल डाइवर्सिटी को देखते हैं। और जैसा कि मैंने शुरू में बताया कि यहाँ पर थारू जो कि एक शेड्यूल्ड ट्राइब है वो डोमिनेंट कम्युनिटी है इस लैंडस्केप में, तराई के क्षेत्र में। तो यहाँ पर थारू कम्युनिटी के द्वारा प्राइमरीली जो लैंग्वेज बोली जाती है वो है भोजपुरी। रामनवमी जो है एक मेन फेस्टिवल है और ये यहाँ पर सोशियो कल्चरल रिलेशनशिप रखते हैं जो नेपाल के रहने वाले थारू कम्युनिटी के लोग हैं, यानी रोटी बेटी का नाता, और इनकी पॉपुलेशन करीब ढाई लाख है। थारू कम्युनिटी जो है वो काफ़ी चर्चे में थी जब यहाँ पर हमारे प्रधानमंत्री जी के द्वारा एक नेचुरल लॉकडाउन की बात की गई कि सदियों से थारू कम्युनिटी के द्वारा एक लॉकडाउन का नियम बनाया गया है ताकि वो एक तरीके से ट्रिब्यूट दिया जा सके नेचर को। क्या आप उस लॉकडाउन वाले टर्म को बता सकते हैं? अगर आप बताएंगे तो मुझे बहुत खुशी होगी, नहीं तो अन्यथा जो मैं अगला वीडियो बनाऊंगा वहां तो मैं बता ही दूंगा। तो कल्चरल डाइवर्सिटी समझ गए कि वहां पर थारू कम्युनिटी बहुत डोमिनेंट हो गई। जो नॉन थारूज हैं वाल्मीकि लैंडस्केप में उनको कलेक्टिवली डांगर कहा जाता है और इसका मतलब होता है लेबरर्स ओरंग भाषा में। तो बेसिकली अंग्रेजों के ज़माने में यहाँ पर प्लांटर्स वगैरह आया करते थे और वो चार अलग अलग ट्राइबल कम्युनिटीज के लोग को छोटा नागपुर के क्षेत्र से लाए, ये जो कि एक साथ कलेक्टिवली डांगर कहलाते हैं, ओरॉन, मुंडा, लोहरा और भुइया। तो यहाँ पर इनकी पॉपुलेशन उतनी नहीं है जितनी थारू कम्युनिटी की है, बट ये यहाँ पर रिसाइड करते हैं और इनकी जो डायलेक्ट है वो भोजपुरी नहीं है, ये आप समझ सकते हैं, ठीक, क्योंकि ये अलग अलग चारों कम्युनिटीज हैं और इनके लोग अपने में जो बातें करते हैं अपने रीजनल डायलेक्ट में करते हैं, जो कि वो अपना कल्चर छोटा नागपुर से लेके आए हैं। अब यहाँ पर इस मैप को देख लिया जाए, ये फिजिकल मैप हो गया। आप समझ रहे हैं कि ये बेतिया का मैदानी भाग है west champaran में, ये बेतिया जो हेड क्वार्टर हो गया, ये सोमेश्वर और दून का जो पहाड़ी क्षेत्र हो गया, जो तराई का क्षेत्र है वो आप समझ सकते हैं कि इसी के बाद ये वाला जो क्षेत्र है वो हो गया। यहाँ पर आप गंडक नदी को देख पा रहे हैं और यहाँ पर ये जो ट्रैक है बूढ़ी गंडक का आपको नजर आ रहा है, छोटी गंडक भी कई बार इसका जिक्र जो हमने किया। अगर क्लाइमेट क्लासिफिकेशन के हिसाब से देखें तो कोपेन साहब के हिसाब से अगर हम समझें तो ये सी डब्ल्यू ए का रीजन हुआ, जानना बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं है। ये देख लीजिए, यहाँ आपको थोड़ा आइडिया लगेगा रेनफॉल वगैरह का। तो यहाँ पर मॉडरेट से ज़्यादा रेनफॉल होता है, 190 160 सेंटीमीटर और कुछ क्षेत्रों में 130 सेंटीमीटर, लेकिन जो ये तराई का क्षेत्र है वहाँ करीब 200 सेंटीमीटर बारिश तो होती है।
तो ड्रॉट के लिए ये क्षेत्र नहीं जाना जाता है, लेकिन हाँ ये फ्लड के लिए जाना जाता है। और ये जो हमारा फ्लड जोन्स है, जो कि यूएनडीपी का ये मैप देख पा रहे हैं आप, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, उनका जो ये मैप है फ्लड अफेक्टेड बिहार का, उसमें पश्चिमी champaran को बहुत ही मेजरली कवर किया गया है। अब जरा बात अर्थक्वेक की कर ली जाए तो ये वाला जो क्षेत्र है आप समझ सकते हैं कि पश्चिमी champaran का ये क्षेत्र कहां पर आता है, तो अर्थक्वेक हाई रिस्क जोन में आता है, यानी कि यहां पर एम एस के सेवन है। लेकिन ये समझ लीजिए कि वेरी हाई रिस्क की जोन में नहीं है, लेकिन हाँ रिस्क जोन में तो बिल्कुल है, क्योंकि आप समझते हैं कि यहाँ पर हिमालयन माउंटेन्स हैं, यहाँ पर जो है यूरेशियन प्लेट है, ये इंडियन प्लेट है, इसी जगह पर जाके टकराया था, तो अर्थक्वेक्स वगैरह आने लाजमी है। ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्टेड एरिया का मैप है और मैं इस क्षेत्र को जूम कर दूं तो आप देखेंगे कि यहाँ नंबरिंग एक और बारह दिया गया है, साथ ही साथ यहाँ ग्यारह भी। तो एक जो है वाल्मीकि नेशनल पार्क जो आप समझ गए, इसके साथ जो यहाँ पे बारह और ग्यारह बताया गया है, तो ग्यारह जो है वो उदयपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है बिहार में, आपको राजस्थान वाले उदयपुर से कंफ्यूज नहीं होना है, और साथ ही साथ वाल्मीकि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो ये पूरा का पूरा क्षेत्र हो गया। इस तरीके से आप मैपिंग से भी समझ गए। और मैं उम्मीद करता हूं कि ये वाला जो वीडियो है आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा, बहुत कुछ आपको जानने को मिला होगा और आपके मन में दुविधा संकोच तो शायद ही बचे होंगे। तो फिर हम आगे मिलेंगे और भी बहुत कुछ चर्चा करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching and all the best for your upcoming exams.